Hello Students, आज हम लोग देखने वाले हैं 3 मार्क्स के जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो, ठीक है। इससे पहले मैंने 2 मार्क्स के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का वीडियो बनाया है, साथ ही साथ 4 मार्क्स के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का भी वीडियो बनाया है। अगर वो वीडियो आपने नहीं देखा तो उसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जाइए और उसको देख लीजिए और साथ ही उसको परफेक्ट कर लीजिए, ठीक है। आपको यही बताता चलूँ, चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। कल मैं शाम में 7 बजे स्ट्रीम करने वाला हूं, जिसके अंदर मोस्ट एक्सपेक्टेड जो क्वेश्चन है आने वाली है वो करने वाला हूं। यानी कि कल मैं चौदह फ-, चौदह मार्च को शाम में 7 बजे मैं स्ट्रीमिंग रहूँगा, लाइव लेक्चर लेने वाला हूं, जिसके अंदर हम लोग 20 जो मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन एग्जाम में आ सकते हैं वो क्वेश्चन को हम सॉल्व करेंगे। तो आप 14 मार्च के दिन शाम में 7 बजे ज्वाइन करना ना भूलिए। उसका लिंक आपको telegram channel पे मिल जाएगा और telegram channel का लिंक हमेशा हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में रहता है, ठीक है, उसको चेक कर लेना। चलो देखते हैं 3 मार्क्स के इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन है। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं चैप्टर नंबर फर्स्ट का। तो चैप्टर नंबर फर्स्ट के अंदर देखो 1.2 का जो क्वेश्चन नंबर 10 और 11 करना है आपको। 1.2 के बाद 1.1 नहीं करना है, 1.2 का क्वेश्चन नंबर 10 और 11, 1.3 के अंदर 4 5 6 7 लगातार 4 क्वेश्चन है, चारों को चारों को परफेक्ट कर लेना है। इसमें से अक्सर एग्जाम में क्वेश्चन पूछता है, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये बोलेंगे हम लोग मोस्ट इंपॉर्टेंट बोल सकते हैं। इसमें से अक्सर एग्जाम में क्वेश्चन पूछा है। फिर हम लोग बात कर लेते हैं यहाँ पे 1.4 के अंदर। तो 1.4 के अंदर क्वेश्चन नंबर 7 करना है और उसके बाद सीधा चले आने का प्रॉब्लम सेट पे। तो प्रॉब्लम सेट के अंदर क्वेश्चन नंबर 9 को आपको परफेक्ट कर लेना है, ठीक है। अब उसके बाद बोलते हैं हम लोग चैप्टर नंबर सेकंड का। तो चैप्टर नंबर सेकंड जो आ गया आपका, चैप्टर नंबर सेकंड जो पाइथागोरस वाला रहता है उसमें क्वेश्चन नंबर 9 करना है। फिर उसके बाद 2.2 में चले जाना, 2.1 के बाद क्वेश्चन, अ, 2.2 के अंदर क्या करना है आपको, क्वेश्चन नंबर 4 और क्वेश्चन नंबर 5 कर लेना है। फिर उसके बाद सीधा जाने का प्रॉब्लम सेट के अंदर, प्रॉब्लम सेट के अंदर क्वेश्चन नंबर 8, 11, 13 और 16 को अच्छे से कर लेना है, ठीक है। एक क्वेश्चन जो आपका 3 मार्क्स के लिए थ्योरम के ऊपर पूछेगा, थ्योरम का वीडियो आपको जरूर मिल जाएगा, उसका भी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां नहीं मिलेगा तो आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा, ठीक है। जो थ्योरम जो है इंपॉर्टेंट थ्योरम उसको भी आप परफेक्ट करके चले जाना, ठीक है। चलो चैप्टर नंबर 4, चैप्टर नंबर 4 में 4.1 ऑल करना है, सारे के सारे इंपॉर्टेंट है। 4.1 जो है कंस्ट्रक्शन वाला सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। फिर हम लोग बात करते हैं चैप्टर नंबर 3 जो सर्कल है, सर्कल के अंदर 3.2 के अंदर क्वेश्चन नंबर 4 और 5 करना है। इसके अलावा मैंने बच्चों Sample Paper कराया है, Sample Paper का भी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, अगर वो आपने नहीं देखा तो Sample Paper देख लो, है ना। 2 से 3 मैंने Sample Paper कराया, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वो भी आप जरूर देखना। 1 और 2 मार्क्स को अगर परफेक्ट करना है तो Navneet का प्रैक्टिस पेपर मैंने सॉल्व कराया था, अगर 1 मार्क्स और 2 मार्क्स का परफेक्ट करना है तो वहां से देख लो, that is enough. Question number 4 यानी कि Hots Questions के लिए मैंने बहुत सारे क्वेश्चन कराए हैं, उसकी वीडियो इंपॉर्टेंट बनाया है, साथ ही साथ Hots Questions का पूरा का पूरा प्लेलिस्ट बनाया है, वो सारे वीडियो आपने देख लेना है।
Hots Questions के लिए मैंने Hots Questions के लिए मैंने 3 घंटे का स्पेशल वीडियो बनाया है, अगर वो वीडियो आपने नहीं देखा तो उसका भी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वो भी वीडियो आप जरूर देखिए अगर आपको आउट ऑफ मार्क्स चाहिए। क्लियर? अब यहाँ पे देखो बच्चों, यहाँ पे 3.5 में क्वेश्चन नंबर 5 करना है, 3.3 को कंप्लीट करना है, एक भी नहीं छोड़ना है, 3.3 कंप्लीट करना है। और उसके बाद चैप्टर नंबर 3 के अंदर आप प्रॉब्लम सेट के अंदर चले जाओगे, सर्कल के अंदर क्वेश्चन नंबर 22, 23 और 20, है ना, 20, 22, 23 ये करना है। सारे के सारे अपने कॉपी पे अपने टेक्स्ट बुक के ऊपर निशान लगा लो और उसको 2 से 3 बार करके जाना है, ठीक है। चैप्टर नंबर 5 की बात कर लेता हूं मैं, जो चैप्टर नंबर 5 जो है इसके अंदर कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री के अंदर क्वेश्चन नंबर 5 और 6 करना है 5.1 के अंदर, 5.2 के अंदर 10, 11, 12 करना है, ठीक है। 5.3 के अंदर क्वेश्चन नंबर 4 और 5 करना है। 1 मार्क्स के लिए क्या करना है, 1 मार्क्स के लिए Navneet का प्रैक्टिस पेपर को जो मैंने सॉल्व करा है 1 मार्क्स वाला, उसको 2 से 3 बार देख लो और अच्छे से लिख के प्रैक्टिस कर लो, ठीक है। चैप्टर नंबर 6, चैप्टर नंबर 6 जो है बच्चों, ये चैप्टर नंबर 6 जो है आपका ट्रिग्नोमेट्री, तो 6.2 का एक क्वेश्चन आने वाला है एग्जाम में, उसको आप परफेक्ट कर लेना। 6.2 करना है, 6.1 प्रूफ करने वाला नहीं आता उसको छोड़ दो, कोई टेंशन मत लो, 6.2 कर लो, ठीक है। अब चैप्टर नंबर 7 जो है मेंसुरेशन, तो मेंसुरेशन के अंदर 7.1 के अंदर सब 7 से लेकर दस टेन तक करना है, 7 से लेकर 10 तक करना है, ठीक है। 7.1 के अंदर, 7.2 के अंदर जो होता है आपका फ्रस्ट्रम वाला क्वेश्चन, वो एक्टिविटी बेस्ड क्वेश्चन में ज़्यादा पूछने के चांसेस है, तो उसके अंदर क्वेश्चन नंबर 3 कर लो और 7.3 के अंदर क्वेश्चन नंबर 13 कर लो और प्रॉब्लम सेट के अंदर क्वेश्चन नंबर 11 कर लो। तो ये सारे आपके 3 मार्क्स से जो मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है एग्जाम में 3 मार्क्स के लिए, ये मैंने बता दिया। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और बेल आइकन का बटन भी दबा दें। साथ ही साथ telegram channel जो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है उसको भी ज्वाइन कर ले, ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो डालूं तो फौरन आपको अपडेट मिलता रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।